आप सभी लोग देखते होंगे कि आप देखते होंगे सेंट्रल लेवल पर और स्टेट लेवल पर कई गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं और उनकी तैयारी आप लोग करते रहते हैं। इसमें आप देखिए SSC, Bank, Railway हो गया, आपका UPSC हो गया। UPSC की तरह आप देखते होंगे कि स्टेट में आपका स्टेट PCS होता है। और भी आप देखते हैं कि राज्यों में राज्य स्तर की परीक्षाएं होती रहती हैं, जिनमें पुलिस हो गया, शिक्षक भर्ती हो गई, या आप देखिए जेल प्रहरी, इस तरह के तमाम एग्जाम होते हैं। और इन्हीं को ध्यान में रखते हुए आपने देखा होगा कि हम लोगों ने मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान को कवर किया हुआ है, बहुत सारी क्लासें ली हुई है, बड़े विस्तार से बात की हुई है। उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान के बारे में भी हम लोगों ने बात की हुई है और इसमें भी बड़े विस्तार से बात की हुई है। तो आप लोग प्लेलिस्ट सूची में जाएंगे तो काफ़ी क्लासें आप लोगों को मिल जाएंगी यहाँ। और जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप लोग, उसका आप देखिए सिलेबस यानी कि पाठ्यक्रम आप अपने पास रखिए और उसके कम से कम चार से पाँच साल पुराने क्वेश्चंस पेपर अपने पास रखिए, उन्हें पढ़िए, उन्हें समझने की कोशिश करिए कि कहाँ से किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। और इसी क्रम में आप देखिए कई लोगों ने ये सुझाव भी दिया कि बाकी राज्यों के बारे में भी हमें बात करनी चाहिए। और इसी को ध्यान में रखते हुए अब हम लोग हरियाणा पर चलते हैं और आपको बताते हैं कि हरियाणा में भी आप देखते हैं कि जो एग्जाम होते हैं उसमें जो Haryana Samanya Gyan है उससे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। बाकी जो एग्जाम होते हैं उनमें भी हरियाणा से क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो देख लीजिए हरियाणा आपको दिखाई दे रहा है, ये हमारा प्यारा भारत है। और आप देखिए हमारे पड़ोसी देख लीजिए, श्रीलंका आपको देखने को मिलेगा, यहीं आपको पाक जलडमरू, मन्नार की खाड़ी, और यहाँ पड़ोसी पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है, चाइना है, नेपाल है, भूटान है, बांग्लादेश देखने को मिलेगा, ये म्यांमार आपको देखने को मिलेगा। ये आपका हरियाणा है और हरियाणा की राजधानी चंडीगढ़ है। और आपको बता दूं इससे लगे हुए अगर राज्य देखें आप लोग तो आपको देखने को मिलेगा, इससे आपका पंजाब लग रहा है, राजस्थान लग रहा है, हिमाचल प्रदेश लग रहा है, उत्तर प्रदेश लग रहा है, और इसकी सीमा आप देखिए दिल्ली से भी लगी हुई है। हरियाणा देश की राजधानी दिल्ली को घेरता है तीन तरफ से, उत्तर, पश्चिम और दक्षिण से, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो चलिए इसी से जुड़े हुए कुछ सामान्य ज्ञान के पॉइंट हम लोग एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले आप लोगों के दिमाग में ये आता होगा कि इसकी स्थापना कब हुई थी हरियाणा की, इसे राज्य कब बनाया गया था हरियाणा को? एक नवंबर, हरियाणा को राज्य कब बनाया गया? एक नवंबर उन्नीस सौ छप-, उन्नीस सौ छियासठ में इसे राज्य बनाया गया था। कब? एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में। और एक क्वेश्चन नॉर्मल पूछ लेगा आपसे कि हरियाणा को राज्य कब बनाया गया था, किस सन में बनाया गया था? 1 नवंबर 1966 में। इसका विस्तार अगर आपसे पूछे तो आप देखेंगे इसका अक्षांशीय विस्तार 27 डिग्री उनतालीस मिनट से लेकर आप देखें 30 डिग्री 55 मिनट और आप देखेंगे नॉर्थ में। और देशांतर विस्तार देखें अगर इसका देशांतरीय विस्तार तो 74 डिग्री 28 मिनट से लेकर आप देखेंगे 77 डिग्री 36 मिनट ईस्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो 27 उनतालीस से लेकर 30 55 और 74 28 से लेकर 77 36, इसे आप लोगों को याद रखना है। कई बार आप देखते हैं कि इंटरव्यू में भी इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है, तो आप लोग जिस तरह से याद रख सकें रखिएगा। इसकी राजधानी क्या है? चंडीगढ़ है राजधानी। और इसका उच्च न्यायालय क्या है? पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय है चंडीगढ़, ठीक है। और पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? न्यायमूर्ति रामलाल थे। न्यायमूर्ति रामलाल यहाँ के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे। इसकी स्थापना 1 नवंबर 1966 में की गई थी, उच्च न्यायालय की स्थापना इसके। और क्षेत्रफल अगर आप देखें तो चवालीस हजार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है आपका राज्य क्या? हरियाणा, ठीक है। चवालीस हजार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। सबसे बड़ा शहर देखेंगे फरीदाबाद है। वर्तमान में 22 जिले हैं। देखिए जिलों की संख्या बढ़ती रहती है, तो आप लोग जब भी पेपर देने जा रहे हैं उस समय आप लोग पढ़ लिया करिएगा, ठीक है, कहीं कोई जिला बढ़ तो नहीं गया। और लोकसभा में आप देखेंगे तो 10 सीटें हैं यहाँ। लोकसभा में कितनी सीटें हैं हरियाणा में? 10 सीटें आप लोगों को देखने को मिलेंगी। आप लोकसभा में देखते हैं ना, अभी वर्तमान में आप देखिए 543 सीटें हैं। कितनी? 543 सीटें हैं। उनमें से हरियाणा में कितनी है? हरियाणा में आप देखेंगे 10 सीटें आपको देखने को मिलेंगी। और आप लोगों को राज्यसभा की अगर बात करें तो आप देखेंगे राज्यसभा में यहाँ 5 सीटें देखने को मिलेगी। कहाँ? राज्यसभा में 5 सीटें हैं। टोटल भारत में कितनी राज्यसभा सीटें हैं? और आप देखिए कि जो राज्यसभा सदस्यों का चुनाव होता है ना, इनका चुनाव विधायकों के द्वारा होता है। राज्यसभा में टोटल सीटें आपकी 245 देखने को मिलेगी, जिनमें आपकी 233 सीटों का चुनाव विधायकों के द्वारा होता है। और आप देखते हैं 12 सदस्यों को राष्ट्रपति मनोनीत करता है। वहीं अगर हम लोग लोकसभा की बात करें तो लोकसभा सदस्यों का चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है, मतदाताओं के द्वारा होता है। और एक बात याद रखिएगा, अगर लोकसभा सदस्य आपको बनना है तो आपकी उम्र, चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए और अधिकतम उम्र कोई नहीं रखी गई है। वहीं अगर आपको राज्यसभा सदस्य बनना है तो आपकी उम्र कम से कम 30 साल रखी गई है, अधिकतम यहाँ भी कोई उम्र की सीमा नहीं रखी गई है। तो याद रखिए, यहाँ लोकसभा में 10 हो गई, राज्यसभा में 5 हो गई और अब बचती है विधानसभा। तो विधानसभा में 90 सीटें देखने को मिलेगी। और विधायक की बात हो रही है, अगर विधायक का चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र यहाँ भी 25 साल होनी चाहिए। इसका चुनाव भी डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। यहाँ भी अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है, कभी तक आप लोग चुनाव लड़ सकते हैं। अगर हरियाणा के हम लोग पशु की बात करें तो काला हिरन यहाँ देखने को मिलेगा। राजकीय पक्षी यानी कि हरियाणा का पक, राजकीय पक्षी क्या है? काला तीतर है।
और राजकीय पुष्प कमल है किसका? हरियाणा का। राजकीय वृक्ष क्या है? पीपल है यहाँ का, तो ये भी याद रखिए। राजकीय नृत्य स्वांग है। और यहाँ की हरियाणा की प्रमुख नदियां यमुना, घग्गर देखने को मिलेगा। देखिए 2011 की जनगणना आप सभी जानते हैं कि दस, हर 10 साल में हमारे देश में जनगणना होती है। अभी आप देखिए 2011 के आंकड़े हमारे सामने रखे हुए हैं, क्योंकि दो कोरोना महामारी के कारण 2021 की जनगणना नहीं हो पाई है। और अगर देखिए जब 2021 के आंकड़े आ भी जाएंगे तो उसका उसके बाद भी आप देखते हैं कि 2011 की जनगणना के हिसाब से भी क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो 2011 की जनगणना के हिसाब से अगर आप लोग देखें कि हरियाणा की जनसंख्या कितनी है, तो आप देखेंगे दो करोड़ तिरपन लाख तिरपन हजार इक्यासी आप लोगों को देखने को मिलेगी। और सबसे बड़ा राज्य कौन सा है जनसंख्या में? तो आप सभी जानते हैं कौन है, आपका उत्तर प्रदेश, ठीक है। और इसका देश में 18वां स्थान आता है 2011 की जनगणना के हिसाब से। हरियाणा का लिंगानुपात आप देखें तो 877 आपको देखने को मिलेगा। लिंगानुपात में सबसे बुरी स्थिति है यहाँ, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? आप सभी जानते हैं मुख्यमंत्री भी तो होते हैं राज्यों में, तो भगवत दयाल शर्मा, भगवत दयाल शर्मा। हरियाणा के पहले राज्यपाल, राज्यपाल होते हैं राष्ट्रपति जिस तरह से आप लोग देखते हैं ना, उसी तरह से राज्यपाल होते हैं राज्यों में। धर्मवीर, धर्मवीर पहले राज्यपाल थे। हरियाणा का सबसे बड़ा, सबसे छोटा जिला, ये आप देखेंगे क्षेत्रफल में सबसे छोटा जिला क्षेत्रफल में पूछ रहा है, पंचकूला है। क्या है? पंचकूला है। और हरियाणा का सबसे बड़ा जिला क्षेत्रफल में भिवानी आपको देखने को मिलेगा। हरियाणा का सबसे छोटा जिला जनसंख्या में पूछ रहा है पलवल। हरियाणा का सबसे बड़ा जिला जनसंख्या में फरीदाबाद आपको देखने को मिलेगा। क्षेत्रफल जनसंख्या जरूर आप लोग याद रखिएगा। हरियाणा की साक्षरता कितने प्रतिशत है? पचहत्तर दशमलव पचपन परसेंट। और बड़े पहलवान निकलते हैं आप देखते होंगे यहाँ। हरियाणा की पुरुष साक्षरता दर कितनी है? चौरासी दशमलव जीरो आठ परसेंट। हरियाणा की महिला साक्षरता दर कितनी है? पैंसठ दशमलव तिरानवे परसेंट। पुरुषों से कम ही आप देखते हैं कि देखने को मिलती है। और साक्षरता में हरियाणा कौन से स्थान पर है? 28वें स्थान पर है, यानी कि सबसे बुरी स्थिति है। महिला साक्षरता में राज्य का स्थान क्या है? ये आप देखेंगे 28वां स्थान है। ये 2011 की जनगणना के हिसाब से हो रहा है, जब नई आ जाएगी तो उसे आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और हरियाणा की सबसे अधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? अंबाला है, इक्यासी, इक्यासी दशमलव, इसे सबसे ज्यादा अंबाला आप देखने को मिलेगा। हरियाणा की सबसे कम साक्षरता परसेंट वाला जिला यमुना नगर आप लोगों को देखने को मिलेगा। सबसे अधिक पुरुष, पुरुष साक्षरता वाला जिला रेवाड़ी आपको देखने को मिलेगा। और सबसे अधिक महिला साक्षरता वाला जिला गुड़गांव आपको देखने को मिलेगा। सबसे कम पुरुष साक्षरता वाला जिला मेवात देखने को मिलेगा। सबसे कम महिला साक्षरता वाला जिला मेवात आपको देखने को मिलेगा। हरियाणा की जनसंख्या आपको बता चुका हूं। इसमें महिलाएं आप देखेंगे कि आपकी एक करोड़ अठारह लाख छप्पन हजार सात सौ अट्ठाईस आपको देखने को मिलेगी। और हरियाणा में पुरुषों की संख्या आप देखेंगे आप लोगों को देखने को मिलेगी इसमें कई बार आप देखते हैं इस तरह की मिस्टेक हो जाती है। एक करोड़ चौंतीस लाख चौरानवे हजार सात सौ चौंतीस आप लोगों को देखने को मिलेगी यहाँ की पुरुष जनसंख्या है, ठीक है। तो कभी इस तरह की गलती अगर हो जाती है और आगे बढ़ जाते हैं तो आप लोग बता दिया करिएगा। हरियाणा का सर्वाधिक जनसंख्या जनघनत्व वाला जिला फरीदाबाद आपको देखने को मिलेगा। हरियाणा की न्यूनतम जनसंख्या जनघनत्व वाला जिला सिरसा आपको देखने को मिलेगा। हरियाणा की सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला फरीदाबाद, न्यूनतम जनसंख्या पंचकूला और लिंगानुपात सबसे ज्यादा हरियाणा में लिंगानुपात वाला जिला सर्वाधिक मेवात और नूह आपको देखने को मिलेंगे। और हरियाणा की न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला गुड़गांव, गुरुग्राम आपको देखने को मिलेगा। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, छोटी छोटी बातें हैं लेकिन बड़ी बड़ी बातें हो जाती हैं कभी कभी। और हरियाणा की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? तो श्रीमती चंद्रावती। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, इससे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। हरियाणा की प्रथम मुख्य न्यायाधीश जस्टिस रामलाल, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। हरियाणा हरियाणा की प्रथम गवर्नर जनरल धर्मवीर आपको बता चुका हूं, राज्यपाल गवर्नर जनरल भी बोल देते हैं। और प्रथम महिला मुख्य सचिव मीनाक्षी आनंद चौधरी। और आप देखेंगे हरियाणा फिल्म निर्माता देवी शंकर। प्रथम ई लाइब्रेरी सिरसा में देखने को मिलेगी। हरियाणा की प्रथम एवरेस्ट पर्वतारोही महिला संतोष यादव। हरियाणा में प्रथम कैंसर संस्थान बाड़सा झज्जर में। प्रथम लोकसभा चुनाव यहाँ उन्नीस सौ सड़सठ में हुए थे। प्रथम विधानसभा चुनाव उन्नीस सौ छियासठ में हुए थे। विधानसभा का पहला स्पीकर राव बीरेंद्र सिंह थे यहाँ। हरियाणा का पहला state grand master Himanshu Sharma. और हरियाणा का पहला कैशलेस गांव नीलावली था। हरियाणा में पहला कॉलेज कब खुला? 1926 में रोहतक में खुला था। विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष श्रीमती सन्नो देवी थी। पहले एडवोकेट बाबू आनंद स्वरूप थे यहाँ के। हरियाणा का पहला गांव जो देश का पहला वाईफाई गांव बना, ये आप देखेंगे जोग जुगलान देखने को मिलेगा। देश का पहला वैकल्पिक विश्वविद्यालय विश्वकर्मा कौशल विश्वविद्यालय पलवल में। हरियाणा का प्रथम उपन्यासकार राजा राम शास्त्री, प्रथम पत्रिका हरियाणा शोध, ठीक है। और हरियाणा का प्रथम प्रादेशिक नाम ब्रह्मावर्त। और हरियाणा की पहली महिला पायलट अक्षी गुप्ता, क्या? अक्षी गुप्ता। और प्रथम आईपीएस परमिंदर राय, प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री कल्पना चावला, राज्य के वन विभाग का नेतृत्व करने वाली प्रथम महिला डॉक्टर अमरिंदर कौर थी ये, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। ये आप देखिए हरियाणा से जुड़ी हुई कुछ सामान्य जानकारी है। और इसके लिए आप देखिए हरियाणा का जो भी सामान्य ज्ञान होगा, जितनी भी क्लासें ली जाएंगी, उसके लिए एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है सामान्य ज्ञान के, क्या हरियाणा सामान्य ज्ञान के नाम से। उसमें सभी क्लासें आपकी क्रम से डली रहेंगी, वहां जाकर आप लोग देखते रहिएगा और पढ़ते रहिएगा, ठीक है। और कुछ सुझाव हो आप लोग तो दे सकते हैं, बता सकते हैं, कुछ सवाल हो तो वो भी आप लोग नीचे लिख सकते हैं।